सभी को मेरा नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Parveen Dhundwa में। फिर हाजिर हैं एक और बड़ी अपडेट के साथ। अपडेट साथियों कच्चे कर्मचारियों के लिए है। आपको बता दें, लगातार जो 1.20 लाख कच्चे कर्मचारियों को जॉब सिक्योरिटी मिली थी, सरकार द्वारा अध्यादेश पारित हुआ था, उसे लागू करने का अभी तक कोई भी नियम नहीं सामने आया है। यानी उसे लागू करने के लिए एक कमेटी गठित की जानी थी और वहाँ पर जो नियम कायदे कानून है एक्ट के, वो निर्धारित होने थे कि किस प्रकार से कच्चे कर्मचारियों को नियुक्ति पत्र मिलेंगे और एक एक कर्मचारी को नियुक्ति पत्र मिलने वाले था। लेकिन अभी संशय बना हुआ है, कच्चे कर्मचारियों में काफ़ी डर का माहौल है, क्योंकि अभी तक सिरे नहीं चढ़ पाई है जॉब सिक्योरिटी एक्ट की जो योजना सरकार द्वारा बनाई गई थी। मुख्यमंत्री बार बार कह रहे हैं, क्योंकि आपको स्पेशल धन्यवाद करना है तो इस मामले को हाईलाइट करने में सबसे बड़ा हाथ दैनिक सवेरा के संपादक श्री डॉक्टर सुरेंद्र धीमान जी का है, जो हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप कच्चे कर्मचारियों को के इस मुद्दे को मुख्यमंत्री तक उठाते हैं, बार बार क्वेश्चन करते हैं, प्रश्न किया जा रहा है कि जो आपने जॉब सिक्योर की है वो कैसे हुई है, नियुक्ति पत्र तो नहीं मिले हैं। और बिल्कुल ये सही बात है कि नियुक्ति पत्र जब तक नहीं मिल जाते तो कैसे माने कि जॉब सिक्योर हो गई है कच्चे कर्मचारियों की। तो इस मामले पर आज की जो न्यूज़पेपर है उसमें भी बड़ी अपडेट सामने आ रही है कि जो दैनिक सवेरा के पत्रकार सुरेंद्र धीमान जी, उन्होंने विस्तार से बताया है कि जॉब सिक्योरिटी एक्ट को किस प्रकार से लागू किया जाना था और किस प्रकार से मुख्यमंत्री जी कुछ कह रहे हैं और विभागों द्वारा अभी तक कोई भी नियुक्ति पत्र या उनके पास वो कह रहे हैं कि ऐसा आदेश नहीं आया है। तो क्या अब 8 अक्टूबर से पहले पहले इनके नियुक्ति पत्र जारी होंगे? डिटेल से जानना चाहते हैं और यदि आप धन्यवाद ही करना चाहते हैं तो धन्यवाद करिए हरियाणा में जो दैनिक सवेरा टाइम्स के पत्रकार हैं, संपादक हैं, माननीय डॉक्टर सुरेंद्र धीमान जी, जो आपकी इस आवाज़ को बुलंद कर रहे हैं। तो साथियों चलिए आपको दिखाते हैं विस्तार से आज के न्यूज़पेपर में 1.20 लाख कच्चे कर्मचारियों के लिए जो जॉब सिक्योरिटी एक्ट आया था उसके बारे में क्या दिया गया है। 1.20 लाख अस्थायी कर्मचारियों को व्यक्तिगत तौर पर पत्र मिलने के बाद ही सुरक्षित होगी जॉब। हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी सरकार ने 1.20 लाख अस्थायी कर्मचारियों की जॉब सुरक्षित करने के लिए 14 अगस्त 2024 को अध्यादेश जारी कर दिया। मुख्यमंत्री दावा कर रहे हैं कि उनकी जॉब सुरक्षित हो गई। गलियारों में कहा जा रहा है कि हो सकता है मुख्यमंत्री को अफसरों ने सिर्फ़ इतना ही बताया हो कि मीडिया में यह बयान देना है। एक पॉइंट बीस लाख कच्चे कर्मचारियों की जॉब सिक्योरिटी सुरक्षित हो गई है। मगर वास्तविकता ये है कि एक सरकारी कर्मचारी को जब तक व्यक्तिगत तौर पर विभाग की तरफ़ से पत्र नहीं मिल जाता जिसमें यह लिखा होगा कि उसकी जॉब किस पद पर सुरक्षित हुई है और उसे कितना वेतन मिलेगा, तब तक उसकी जॉब सुरक्षित नहीं होगी। ये बिल्कुल भाई जमा स्पष्ट बात है। अध्यादेश की उम्र सिर्फ़ छः महीने होती है। अगर उससे पहले विधानसभा में विधेयक लाकर राज्यपाल के हस्ताक्षर करवाकर उसे अधिनियम नहीं बना दिया जाता। गलियारों में कहा जा रहा है कि अधिनियम बनने के बाद वह अपने आप लागू नहीं हो जाता, उसे लागू किया जाता है। गलियारों में कहा जा रहा है कि अभी तक अध्यादेश को लागू करने से पहले उसकी प्रक्रिया या स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर एसओपी जारी होना है। उसके अनुसार संबंधित कर्मचारियों को उसके विभाग के अधिकारी पत्र जारी करेंगे। मगर पंद्रह दिन बीत जाने के बावजूद अभी तक एसओपी जारी नहीं हुई। यह भी कहा जा रहा है कि चुनाव आचार संहिता के दौरान जब एचएसएससी और एचपीएससी को चल रही भर्तियों के रिज़ल्ट जारी करने पर रोक लगा दी गई तो अफसर इन अस्थायी कर्मचारियों को जॉब सिक्योरिटी का पत्र जारी करने पर संशय है। दैनिक सवेरा ने कई बार यह मुद्दा मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में उठाया है, मगर मुख्यमंत्री हर बार यही कह देते हैं कि एक पॉइंट बीस लाख अस्थायी कर्मचारियों की जॉब सुरक्षित है। अब पूछा जा रहा है कि 8 अक्टूबर 2024 तक क्या इन कर्मचारियों को जॉब सिक्योरिटी का पत्र मिल जाएगा? मगर अगर भाजपा सरकार रिपीट हो गई तो इन कर्मचारियों को कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर सरकार बदल गई तो दूसरे दल की सरकार तय करेगी कैसे जॉब सिक्योर होगी। हालाँकि पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा कह चुके हैं कि वे अस्थायी कर्मचारियों को पक्का करेंगे। तो साथियों, बिल्कुल एक एक बात लाखों रुपए की आज की न्यूज़पेपर में रखी गई है, एक पॉइंट बीस लाख कच्चे कर्मचारियों के लिए, यदि आप समझना चाहो। क्योंकि संपादक सुरेंद्र डॉक्टर धीमान ने कहा है कि जो कच्चे कर्मचारियों की जॉब सिक्योरिटी है वो कह देने से ही इस प्रकार से सिक्योर नहीं हो जाती। लेकिन मुख्यमंत्री जी बार बार कह रहे हैं कि हमने पत्थर की लकीर है सिक्योर कर दिया, लेकिन जब तक व्यक्तिगत तौर पर नियुक्ति पत्र नहीं मिले मिलेंगे जिस पर लिखा होगा कि फलां कर्मचारी को फलां पद पर अट्ठावन साल के लिए जॉब सिक्योर कर दिया है और उनकी अब एक्ट के अनुसार ये तनख्वाह बन गई है, उसके बाद ही जॉब सिक्योरिटी एक्ट में कच्चे कर्मचारियों की जॉब सिक्योर होगी। ये बात आपको ध्यान देनी होगी। लेकिन आपको बता दें कि जो अध्यादेश को लागू करने का एक नियम होता है, जिसे बताया जा रहा है कि एक स्टैंडर्ड अथॉरिटी नियुक्त की जाती है जो उसे लागू करने का की प्रक्रिया को शुरू करती है। अभी तक तो पंद्रह दिन बीत जाने के बाद ऐसी कोई प्रक्रिया शुरू नहीं हुई है। मुख्यमंत्री जी बार बार कह रहे हैं हमने सिक्योर कर दिया, लेकिन ये तो नहीं है कि केवल अधिकारी या बड़े कर्मचारी उनको ये कह देते हो कि आप मीडिया में ये आपको बोलना है, लेकिन अभी तक मुख्यमंत्री तक ये बात नहीं पहुँच पाई है कि आपको इस प्रकार से पत्र जारी करने हैं। लेकिन मुख्यमंत्री जी कह रहे हैं कि हमने बार बार विभागों को आदेश दे दिए है, अब ये विभाग का काम है। विभागों से पूछा जा रहा है तो कह रहे हैं कि हमारे पास ऐसा कोई पत्र नहीं आया है। तो अभी डर का माहौल है। कारण है साथियों, क्योंकि अध्यादेश की जो आयु सीमा है वो छः महीने की होती है। यदि सरकार रिपीट होती है तो इन कच्चे कर्मचारियों को कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि सरकार अपने हिसाब से जो एक्ट है उसे लागू कर देगी। लेकिन यदि सरकार बदल जाती है तो उस कड़ी में जो कच्चे कर्मचारियों में डर का माहौल है, क्योंकि क्या पता नई सरकार किस प्रकार से जॉब सिक्योरिटी एक्ट को लागू करे। लेकिन हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा पहले ही क्लियर कर चुके हैं कि उनके बयान में भी सुधार हो चुका है कि वो समय आते ही इन कच्चे कर्मचारियों को पक्का करेंगे। तो अब जो कच्चे कर्मचारी है उनमें डर का माहौल है, वो अभी संशय में है कि कौन सी सरकार आएगी, किस प्रकार से ये लागू होगा नहीं होगा। तो अभी फ़िलहाल आपको बता दें जी कि जॉब सिक्योरिटी एक्ट का जो मामला है बिल्कुल सरकार की तरफ से केवल कह देने से लागू नहीं हो जाता, उसे लागू करने की प्रक्रिया अभी तक शुरू नहीं हुई है। तो आपका क्या मानना साथियों, इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जो संपादक डॉक्टर सुरेंद्र धीमान जी है उनका धन्यवाद करें, उनसे आप मिलें तो आप धन्यवाद करें और बोलें कि बार बार जो आप हमारा ये मुद्दा उठा रहे हैं उसके लिए हम तहे दिल से धन्यवाद करते हैं। और उनसे आगे भी इसी प्रकार से जब तक चुनाव नहीं हो जाता इस मुद्दे को हाईलाइट रखने के लिए आप कह सकते हैं। और हम भी लगातार साथियों इस प्रकार के जो मुद्दे हैं कच्चे कर्मचारियों से संबंधित जो अपडेट है वो आपको समय रहते बता देते हैं। और इस प्रकार की अपडेट यदि आप जानना चाहते हैं तो चैनल से जुड़े रहें। तो फिलहाल आपका क्या मानना है कमेंट ज़रूर करें। जितने कमेंट इस वीडियो पे आएँगे तो 100 प्रतिशत शाम को हम उन कमेंटों को देखेंगे और वीडियो बनाएँगे कि कच्चे कर्मचारियों के मन में इस जॉब सिक्योरिटी एक्ट को लेकर क्या मानना है। तो आप कमेंट करेंगे साथियों तो आपकी हर बात को हम मीडिया में पहुंचाने का काम करेंगे। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, आपका दिन शुभ हो।